नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आप सभी लोगों ने पिछला वीडियो तो देखा ही होगा जिसमें हमने exercise 2.1 को स्टार्ट किया था और वहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर वन पूरा कंप्लीट कर लिया था। उसके अंदर 18 एंगल्स दिए गए थे, तो हर एक का जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जैसे कि साइन, कॉस, टेन, सब कुछ मैंने आपको वो वाले वीडियो में बताया था। ये क्वेश्चन नंबर वन पूरा कंप्लीट हो चुका था और अभी हम लोग आगे के क्वेश्चंस देखेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर टू से लेकर के क्वेश्चन नंबर फाइव तक के क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए बच्चों स्टार्ट। यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू क्या है इसमें, स्टेट द साइंस ऑफ, यानी कि हमें ना साइन बताना है, ये पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा। पहला वाला सब क्वेश्चन है टेन थ्री हंड्रेड एटी डिग्री। अब बताओ कि ये पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा, तो फिर हम इसका पता कैसे लगाएंगे? बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देखना। यहाँ पर मैंने ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस ड्रॉ कर दिया। क्वेश्चन क्या है लिख लेती हूँ एक बार, टेन थ्री हंड्रेड एटी डिग्री। ठीक है, तो यहाँ से शुरुआत हुई, यहाँ पे गए तो 90 डिग्री, फिर इधर से और इतना आगे आ गए तो यहाँ पे हो जाएगा 180 डिग्री। देखते जाओ बस आप। फिर यहाँ पे आए तो 270, ये पूरा, अच्छा यहाँ से स्टार्ट किया था ना, पूरा हमने एक चक्कर लगा लिया तो 360। ठीक है, इधर क्या है 380 है। ठीक है, अच्छा अगर आप इसके और आगे जाएंगे, यहाँ तक चक्कर लगा लोगे तब कितना हो जाएगा बताना, 360 में और 90 जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, चार सौ, चार सौ पचास हो जाएगा। ठीक है, 450 डिग्री। तो ये जो 380 है वो किसके किसके बीच में आ रहा है, किसके बीच में आ रहा है, इन दोनों के बीच में ही आ रहा है, यानी 360 और 450 के बीच में ही आ रहा है, है ना, यहीं पे कहीं पे आएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं? देखो 360 के आगे जाओगे तब जाके ये मिलेगा, है ना, तो इसके और इसके बीच में आ रहा है, राइट। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे आपको लिखना चाहिए सिंस क्या है यहाँ पे 380, ठीक है, यहाँ पे लिखिए 380 is less than 380 छोटा है किससे, 450 डिग्री से, और ये बड़ा है किससे, 360 डिग्री से। ठीक है, तो फिर ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है बताइए, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है, है ना, इन दोनों के बीच, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये आ रहा है। तो यहाँ पे लिखिए so therefore tan three hundred eighty lies in first quadrant. ठीक है, ये जो टेन थ्री हंड्रेड एटी है ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। ठीक है, अब आपको पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सबके सब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो ये भी क्या होगा बताओ, पॉजिटिव होगा, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है ना। तो यहाँ पे लिख दीजिए कि therefore tan three hundred eighty degree is positive, is positive, यानी कि ये किस में होगा, प्लस में होगा। ये लीजिए, बस इतना ही करना था, हाँ इतना ही करना था। यहाँ पे आपका पहला वाला सब क्वेश्चन कंप्लीट हो गया।
अभी सेकेंड वन देखेंगे और यहाँ पे देखो इन लिखना था, लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो अगला यहाँ पे है कॉट 230 डिग्री, ध्यान से देखिएगा कॉट 230 डिग्री, तो इसका साइन क्या होगा? तो सबसे पहले ये पता लगाओ कि ये 230 कहाँ पर आएगा। देखो ये 90, यहाँ से शुरू किया 90, 180, फिर 270, 360, हमें क्या चाहिए 230 चाहिए ना, तो यहाँ पे आए तो 180, यहाँ पे आए तो 270 हो जा रहा है, हमें 230 चाहिए, यानी कि ये जो 230 है ना, ये 180 और ये मतलब 270 180 इसके बीच में आएगा, ठीक है, यानी कि ये थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। तो देखो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे कि since 230 degree is less than किससे छोटा है 270 डिग्री से, और बड़ा किससे है 180 से, तो इसीलिए ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। तो यहाँ पे लिखिए so therefore cot 230 lies in third quadrant, ठीक, इतना समझ में आ गया। अब उसके बाद सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से, हमें तो साइन बताना है, तो यहाँ पर क्या है कॉट 230 डिग्री। तो अब आप बताओ ये जो थर्ड क्वाड्रेंट होता है ना, ये किसका घर होता है, याद है आपको, ए एस टी सी, ठीक है। टेन और कॉट यहाँ पे क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, ये क्या है कॉट है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि therefore cot 230 degree is positive, okay right, मतलब प्लस में, ओके। अब उसके बाद हम लोग थर्ड वन देखेंगे, लेकिन उसके पहले इसको मिटा दो, फिर मैं आपको थर्ड वाला भी बता देती हूँ। अब आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे कर रहे हैं, है ना, समझ में आया कि नहीं। यहाँ पे है सेक 468 डिग्री। चलिए ये भी बहुत अच्छा सा सवाल है, मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ। क्या है यहाँ पे, सेक 468 डिग्री। अब देखो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से समझते जाइएगा बच्चे। देखो सबसे पहली बात, यहाँ पे आप ये ड्रॉ कर दो वाई और एक्स एक्सिस। शुरुआत किया हमने जीरो से, 90, 180, 270, 360, हमें क्या चाहिए 468। इधर 360 हो गया, एक चक्कर हो गया ना 360। फिर आगे जाएँगे तो 450, ओके, आगे गए तो 450, फिर और आगे गए तो इसमें और, अ, 90 जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा 450 प्लस 90, तो यहाँ पे 0 और 3 और 9 5, यहाँ पे 3 नहीं आएगा, 0 4, ओके 50, 540, ठीक है। यहाँ पे जब आ जाओगे तो 540 आएगा। इधर क्या है 468, तो 468 किसके किसके बीच में आएगा, तो 450 और 540, यानी ये यहाँ पर आएगा 468 यहाँ पर आएगा, यानी कि सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि since 468 degree is less than, किससे ये छोटा है, 540 से ये छोटा है, लेकिन किससे बड़ा है, 450 से बड़ा है। तो इस प्रकार से आप लिख करके दिखाओगे, ठीक है। अब ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, सेकेंड क्वाड्रेंट में आ रहा है, राइट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि therefore sec 468 degree lies in, okay, lies in second quadrant, ये सेकेंड क्वाड्रेंट में आ रहा है। सो देयरफॉर क्या लिखोगे, सेकेंड क्वाड्रेंट में सेक क्या होता है, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में सेक होता है निगेटिव, क्योंकि ये जो सेकेंड क्वाड्रेंट है ना ये किसका घर होता है, तो साइन और कॉसेक का, ये क्या है, सेक है। तो फिर यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, निगेटिव। तो लास्ट में आप लोग आंसर कैसे लिखोगे, आपको आंसर लिखना चाहिए कि therefore sec 468 degree is negative, ठीक है। ये क्या है, निगेटिव है, यानी कि माइनस है। साइन हमें बताना था ना, तो हमने बता दिया। ये लीजिए, हमने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया। काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था, बस आपको लॉजिक समझना है कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ठीक है। इसे आप देखो कि किसके बीच में आ रहा है, कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, फिर उसके बाद आप बता सकते हो कि इसका साइन क्या होगा, पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा। अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, state the signs of cos four radian. ये सी का मतलब क्या होता है, रेडियन होता है, ठीक है। Cos four radian and cos four degree, which of these two functions is greater. देखो सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि इन दोनों का साइन क्या होगा, कॉस फोर रेडियन पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा, और कॉस फोर डिग्री ये पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा। उसके बाद आपको बताना है कि इन दोनों फंक्शंस में से कौन सा फंक्शन ग्रेटर है, ओके। तो चलिए मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ ये सब कैसे होगा। यहाँ पे लिख देते हैं सॉल्यूशन। बात करेंगे हम सबसे पहले कॉस फोर रेडियन की, ठीक है, कॉस फोर रेडियन। तो आपने फर्स्ट चैप्टर तो सीखा ही होगा, उसमें आपने देखा था कि one radian is equal to fifty seven point कुछ तो होता था, है ना। तो अप्रोक्सीमेटली हम इसका वैल्यू क्या लिख सकते हैं, वन रेडियन अप्रोक्स वैल्यू लिख रहे हैं फिफ्टी सेवन डिग्री, ठीक है। पॉइंट के यहाँ पे पॉइंट रहता था और आगे भी कुछ रहता था, आप जा करके देख सकते हो, लेकिन इतना लिखा ना तो भी हमारा काम हो सकता है, ठीक है। इधर अप्रोक्सीमेटली लिखा है ना ऐसे, ओके। तो देखो यहाँ पे क्या है, फोर रेडियन। अगर एक रेडियन इतना होता है तो फिर फोर रेडियन क्या होगा, यहाँ पे लिखेंगे कि since 1 radian is equal to 57 degree then 4 radian, क्या करेंगे इसमें हम लोग 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे 57 में, तो फिर अप्रॉक्स वैल्यू हमको क्या मिलेगा, मल्टीप्लाई करो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू कैरी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू हंड्रेड ट्वेंटी एट डिग्री आ गया, ठीक है। अब मुझे ये बताइए 228, अ, कहाँ पे आता है, देखो 90, 180, फिर इधर 270, 228 ना, तो ये 180 और 270 के बीच में आएगा, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे 228, यहाँ पे लिख दोगे 270, यहाँ पे लिखोगे 180, ठीक है। कैसे लिख करके बताओगे, इस प्रकार से कि 180, ये जो 228 है it is greater than 180 and less than 270 degree, ठीक है। तो अब मुझे एक बात बताइएगा, ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, ये इसके और इसके बीच में आ रहा है, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में, राइट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि so therefore cos 4 radian lies in third quadrant, ये थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है तो फिर ये पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा, अभी इसका पता लगाना पड़ेगा, रुकिए मैं बताती हूँ। यहाँ पे लिख दीजिए ए एस टी सी, ठीक है। इसमें टेन और कॉट क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। यहाँ पे क्या है, कॉस है जो यहाँ पे आ रहा है, तो इसको क्या होना पड़ेगा, निगेटिव। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि so therefore cos 4 radian is negative, ठीक है। इसका साइन क्या हो जाएगा स्टूडेंट, निगेटिव हो जाएगा। तो हमने इसका तो साइन बता दिया, लेकिन अभी इसका बाकी है। ओके, कॉस 4 डिग्री, तो 4 डिग्री कहाँ पर आएगा, देखो यहाँ से स्टार्ट करते हैं ना तो ये 0 डिग्री होता है, 0 से स्टार्ट करोगे 4 डिग्री कहीं यहाँ पे आएगा, यानी वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही रहेगा। ओके, तो हम क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे अभी हम किसकी बात करेंगे, उसकी बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखिए एंड कॉस 4 डिग्री, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, ये जो 4 डिग्री है ना, ये कहाँ पे आएगा, 4 डिग्री यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, मतलब cos 4 degree lies in first quadrant, ठीक है। चाहिए तो ऐसा लिख करके दिखा दो जैसे यहाँ पे हमने दिखाया था कि 4 degree is greater than 0 degree and less than 90 degree, ठीक है। So therefore cos 4 degree lies in first quadrant. और आपको पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब के सब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या होते हैं, पॉजिटिव ही होते हैं। तो फिर ये जो cos 4 डिग्री है ये भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखिए so therefore cos 4 degree is positive. Okay, तो हमने देखिए दोनों का साइन बता दिया, इसका भी बताया इसका भी बताया, तो एक क्वेश्चन तो हो गया है। दूसरा क्या पूछा था, कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, है ना, which one is greater, okay कौन सा बड़ा है। तो फिर यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहीं पे लिख दूं मैं, यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं कि देयरफॉर ये पॉजिटिव है और ये जो है ना ये निगेटिव है, तो जो पॉजिटिव रहता है वो बड़ा रहता है या फिर निगेटिव वाला बड़ा रहता है, आप ही सोचिए ना कौन बड़ा रहता है, प्लस वाला बड़ा रहता है। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे therefore cos 4 degree is greater than cos 4 radian, यानी कि ये छोटा है और ये क्या है बड़ा है, क्योंकि ये पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, तो प्लस वाला बड़ा होता है और जो माइनस वाला है ना वो छोटा होता है। तो ये लीजिए यहाँ पर आपका थर्ड वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है, बहुत ही छोटा सा ही क्वेश्चन था, ठीक है। तो हमने इसको सॉल्व कर लिया, अभी इसे आप लोग लिखिए, उसके बाद फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। अभी क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे हम, तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि state the quadrant in which theta lies, यानी कि हमें बताना है कि ये जो थीटा है ना वो कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, ठीक है। अगर sine theta is less than 0 है और टेन थीटा क्या है ग्रेटर देन 0, तो ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। देखो सबसे पहले आप एक काम करो, ऐसे करके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लो, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला गया है, sine theta is less than 0, less than 0 मतलब क्या, नंबर लाइन ड्रॉ करके बताऊं। देखो ये आपका 0 है, इधर सारे निगेटिव वैल्यूज आते हैं, इधर पॉजिटिव आते हैं। लेस देन 0 मतलब क्या, 0 से छोटा, 0 से छोटा यानी कि निगेटिव, ठीक है। तो ये जो साइन थीटा है ना वो कहाँ पे निगेटिव होगा, तो आपको पता है पहले में तो सबके सब पॉजिटिव होते हैं, ऑल आर पॉजिटिव, ठीक है। दूसरे में, दूसरे में साइन और कॉसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, ए एस टी सी, ठीक है। तो दूसरे में साइन और, अ, कॉसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। अगर मैं तीसरे की बात करूँ तो यहाँ पे साइन निगेटिव होगा और चौथे में भी ये निगेटिव होगा, यानी कि ये जो साइन थीटा है ये कहाँ कहाँ पे निगेटिव होगा, यहाँ पे निगेटिव की बात की जा रही है, लेस देन 0, 0 से छोटा, तो कहाँ कहाँ पे ये निगेटिव होगा, थर्ड में और फोर में। तो यहाँ पे आप लिखोगे, क्या लिखोगे, देखो सबसे पहले ये क्वेश्चन लिख लो, एक बार समझ गए ना, ये वाला खुद से भी कर सकते हो, बस ध्यान से समझ लो एक बार। Sine theta is greater than 0, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे पहले थीटा अच्छे से बना दूँ। ये जो साइन थीटा है ये कहाँ कहाँ पे निगेटिव है, तो थर्ड और फोर्थ में यहाँ पे लिख देते हैं कि sine theta is negative in, negative in Third and fourth quadrant, ठीक है, थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में ये क्या है, निगेटिव है, ठीक है। अब अगला क्या है, tan theta is greater than zero. Greater than zero का मतलब क्या हो गया, पॉजिटिव, ठीक है। तो ये जो टेन थीटा है ये कहाँ कहाँ पे पॉजिटिव होगा, टेन कहाँ पे पॉजिटिव होता है, तो आपको पता है ना ये किसका घर है, टेन और कॉट का। तो यहाँ पे जो टेन है वो पॉजिटिव होगा, और कहाँ पे होगा, एक इसमें होगा और एक इसमें होगा, यानी फर्स्ट और थर्ड में। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, and tan theta is positive in कौन से क्वाड्रेंट में, फर्स्ट और थर्ड में, in first and third quadrant, ठीक है। अब क्या करना है, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, ध्यान से समझिएगा। इन दोनों का कॉमन क्वाड्रेंट कौन सा है, देखो साइन थीटा कहाँ कहाँ पे निगेटिव है, थर्ड में और फोर्थ में, और ये कहाँ पे पॉजिटिव है, फर्स्ट में और थर्ड में। तो कॉमन क्या है, देखो थर्ड क्वाड्रेंट दोनों में कॉमन है, राइट। तो थीटा कहाँ पे लाई करेगा, तो थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है। जो दोनों में कॉमन रहेगा उसे लेना। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे कि देयरफॉर थीटा, यही पूछा था ना कि state the quadrant in which theta lies, तो यहाँ पे लिखोगे theta lies in third quadrant, ठीक है। बात समझ में आई आपके? देखो इसी क्वाड्रेंट में, इसी क्वाड्रेंट में ये जो साइन है ना ये पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव की बात की जा रही थी, नहीं नहीं निगेटिव की, ठीक है। तो इस क्वाड्रेंट में साइन क्या होगा, निगेटिव होगा, और टेन यहाँ पर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। दोनों का कॉमन क्या है, थर्ड है ना, इसीलिए यहाँ पे थीटा, अ, कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, तो इसमें, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये लीजिए फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। जैसे इसको किया वैसे इसको भी करना है। चलो सॉल्व करके बता दूं आपको। यहाँ पे लिख देंगे सॉल्यूशन, फिर उसके बाद क्वेश्चन एक बार लिख लीजिए। क्वेश्चन लिखना चाहिए आपको हर बार, ठीक है ना, जैसे मैं आपको लिख करके बताती हूँ वैसे। तो यहाँ पे लिख देंगे cos theta is less than zero and tan theta is greater than zero, ठीक है। तो अब cos theta is less than zero, less than zero मतलब क्या, निगेटिव। तो कॉस कहाँ पर निगेटिव होगा, तो कॉस निगेटिव होगा एक तो यहाँ पर और एक तो यहाँ पर, क्योंकि ये तो इसका घर है, तो यहाँ पे तो ये पॉजिटिव होगा, इधर भी पॉजिटिव होगा, यहाँ पे निगेटिव की बात की जा रही है, तो cos theta is negative in second and third quadrant. तो यहाँ पे लिख देते हैं cos theta is negative in second and third quadrant, second and third quadrant, ठीक है ना, थर्ड क्वाड्रेंट।
ठीक, अब उसके बाद क्या है यहाँ पे, tan theta is greater than zero, greater than zero यानी क्या, पॉजिटिव। तो टेन थीटा कहाँ कहाँ पे पॉजिटिव होगा, एक तो इसमें होगा, दूसरा इसमें होगा, है ना, फर्स्ट और थर्ड में। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, and tan theta is positive in first and third quadrant. ठीक, तो फिर ये जो थीटा है कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, बताइए आप ही, दोनों का कॉमन क्या है। देखो कॉस थीटा यहाँ पे निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, और इसमें भी होगा, और ये जो टेन थीटा है वो इसमें पॉजिटिव होगा और यहाँ पर पॉजिटिव होगा। दोनों एक साथ कौन से क्वाड्रेंट में आ रहे हैं, थर्ड में आ रहे हैं ना, तो क्या लिखोगे, therefore theta lies in third quadrant. ठीक है, तो ये लीजिए यहाँ पर हमने सेकेंड वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया, और ये आपको बना करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये आप रफ वर्क में कर सकते हैं। ठीक है, तो देखा आपने ये क्वेश्चन भी कितना आसान था। तो याद रखिएगा जब भी ऐसा क्वेश्चन आया ना तो आपको ऐसे ही करना है। क्या करोगे, सबसे पहले यहाँ पे देखोगे ये पॉजिटिव है या फिर निगेटिव है, फिर देखोगे कि कौन से क्वाड्रेंट में वो पॉजिटिव होगा या फिर निगेटिव होगा। फिर जो दोनों का कॉमन रहेगा, इसमें दोनों का कॉमन क्या था, थर्ड था ना, देखो थर्ड में ये कॉस क्या हो रहा है, निगेटिव हो रहा है, और टेन क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, इसीलिए थीटा कहाँ पे लाई करेगा, तो थर्ड क्वाड्रेंट में। अब हम लोग सॉल्व करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, evaluate each of the following, और यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन रहा, इसका वैल्यू आपको बताना है। ठीक है, तो क्या दिया है यहाँ पे, सबसे पहले क्वेश्चन में लिख लूँ, sine thirty degree plus cos forty five degree, उसके बाद plus tan one hundred eighty degree. ठीक है, तो अब देखो साइन थर्टी डिग्री कितना होता है, आपको तो याद होगा वन अपॉइंट टू होता है, कॉस फोर्टी फाइव होता है वन अपॉइंट रूट टू, और टेन वन एटी कितना होता है, तो टेन वन एटी होता है जीरो। ओके, आपको मैंने बताया था ना वन एटी का भी बताया था कि नहीं, मैंने बताया था शायद से। देखो पहले जीरो लिखने का माइनस वन जीरो, ये साइन का, ये कॉस का, ये टेन का, तो टेन वन एटी क्या होता है, जीरो होता है। अब यहाँ पे क्या करोगे, जीरो को छोड़ दो, इधर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो root two plus two upon two root two. ठीक है, अब बताइए ऊपर वाले में से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या? कुछ कॉमन तो अभी नहीं ले सकते, लेकिन सुनो मेरी बात को ध्यान से सुनो, इधर रूट टू है, ओके अच्छी बात है। ये जो टू है ना, टू को हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं root two into root two, क्योंकि root two into root two करोगे तो आंसर टू ही आने वाला है। तो इसके प्लेस पे हम ऐसे करके लिख सकते हैं, समझे कि नहीं। अब एक काम करो, रूट टू को कॉमन ले लो, तो जब आप लोग रूट टू को कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, वन प्लस रूट टू। ये रूट देखो, ये रूट टू बाहर गया, यहाँ पे वन आया और एक यहाँ से गया तो एक यहाँ पे बचा हुआ है, अपॉन में क्या आएगा, टू रूट टू। कुछ कैंसिल हो रहा है तो रूट टू से रूट टू कट गया, मतलब इसका फाइनल आंसर क्या आया, कैसे इसका आंसर लिखोगे, कैसे भी लिख सकते हो, जैसा है वैसे ही करके लिख दो। One plus root two upon में क्या आ जाएगा, टू। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, मतलब इसका वैल्यू क्या आ गया, ये one plus root two upon two, ठीक है। तो यहाँ पे हमने फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, अभी सेकंड सब क्वेश्चन की बारी है। तो यहाँ पे लिख देंगे सॉल्यूशन। क्वेश्चन क्या है, cosec 45 degree plus cot 45 degree plus tan zero degree, okay. तो कॉसेक 45 डिग्री कितना होता है, याद कीजिए, नहीं याद आ रहा कोई बात नहीं, आपको पता है ना साइन 45 कितना होता है, वन अपॉन रूट टू होता है, राइट। साइन 45 इतना होता है तो कॉसेक 45 क्या हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल कर दो यानी कि रूट टू हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से याद करके रखने का। उसके बाद फिर कॉट 45 कितना होता है, तो टेन 45 कितना होता है, याद है आपको? अच्छा टेन 45 भी नहीं याद है तो भी टेन 45 वन होता है, तो कॉट 45 भी वन ही होगा क्योंकि इसका रेसिप्रोकल वन ही आएगा। फिर टेन ज़ीरो क्या होता है, याद करो याद करो, तो टेन ज़ीरो कितना होता है, ऊपर ज़ीरो नीचे वन, यानी टेन ज़ीरो होता है ज़ीरो, ठीक है। तो देखो ना इसका आंसर तो आ गया बड़ी आसानी से, रूट टू प्लस वन, तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ओके। तो यहाँ पे हमने सेकेंड वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया, अभी थर्ड वाला देखेंगे। यहाँ पर देखिए थर्ड सब क्वेश्चन, साइन थर्टी डिग्री कितना होता है, वन अपॉन टू होता है, cos forty five degree one upon root two होता है, और tan three hundred sixty degree ये क्या होता है, तो ये होता है ज़ीरो। अब आप पूछ रहे होंगे ज़ीरो कैसे आ गया, क्योंकि इसका तो टेबल में हमने नहीं देखा था ना, थ्री सिक्सटी तक थोड़े ना हमने देखा, हमने तो वन एटी तक ही देखा है। तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताती हूँ। देखो कैसे होगा, ये जो टेन थ्री हंड्रेड सिक्सटी है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं tan three sixty plus zero, ठीक है। अब देखो इधर थ्री सिक्सटी है यानी कि एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे नो चेंज, तो टेन का टेन ही रहेगा, टेन ज़ीरो आ जाएगा। पॉजिटिव के negative three hundred sixty plus zero यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट, मतलब ये प्लस में ही रहेगा। और टेन ज़ीरो डिग्री क्या होता है, ज़ीरो होता है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ज़ीरो, वेरी सिंपल। तो इस तरीके से आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। अब उसके बाद क्या होगा, देखो one upon two into this और इंटू ज़ीरो, तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, क्योंकि ज़ीरो का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में कर लो आंसर तो ज़ीरो ही आता है, ठीक है ना। तो बस ये हो गया जी आपका फाइनल आंसर। और यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर फाइव भी कंप्लीट कर लिया है, देख लीजिए आप लोग इसको ध्यान से।